भारत और इंग्लैंड के बीच चौथा और आखिरी टेस्ट कल से शुरू होना है, लेकिन अभी भी नरेंद्र मोदी स्टेडियम में हुए तीसरे टेस्ट की पिच को लेकर बहस जारी है। अब इस बहस में पाकिस्तान के पूर्व कप्तान इंजमाम उल हक ने पिच को टेस्ट क्रिकेट के लिए खराब बताते हुए कहा है कि इस तरह की पिच टेस्ट क्रिकेट के लिए ठीक नहीं है। ऐसे में आईसीसी को इसके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। उन्होंने कहा कि मुझे याद नहीं आ रहा है कि आखिरी बार कब टेस्ट मैच दो दिन में खत्म हुआ था। क्या भारत बहुत अच्छा खेला था या विकेट की वजह से जीता? क्या इस तरह की विकेट टेस्ट मैच का हिस्सा होनी चाहिए? मुझे लगता है कि भारत पिछले कुछ वक्त से अच्छा क्रिकेट खेल रहा है। उसने ऑस्ट्रेलिया को उसके घर में हराया, इंग्लैंड के खिलाफ भी पहला टेस्ट मैच गंवाने के बाद शानदार वापसी की और दूसरा टेस्ट जीता। लेकिन फिर ऐसा विकेट बनाना क्रिकेट के लिए सही नहीं है। पाकिस्तान के इस पूर्व कप्तान ने तीसरे टेस्ट मैच में Ashwin और अक्षर पटेल की गेंदबाजी को लेकर कहा कि अगर Joe root मैच में पाँच विकेट ले रहे हैं तो विकेट कैसी है, इसका अंदाज़ा लगाया जा सकता है। मैं क्यों Ashwin और अक्षर की तारीफ करूँ, जब इस विकेट पर रूट ने आठ रन देकर पाँच विकेट लिए। उन्होंने कहा कि टेस्ट मैच में मैदान, एम्पायर, रेफरी जब अहम होते हैं तो फिर पिच की अहमियत भी होनी चाहिए। टेस्ट मैच जैसा होता है वैसा ही रहना चाहिए। मुझे नहीं लगता कि टीम इंडिया को इंग्लैंड को हराने के बाद वैसी ही खुशी मिली होगी जैसा उन्होंने ऑस्ट्रेलिया को उसके घर में हराने के बाद महसूस हुआ होगा। अक्षर पटेल ने घरेलू मैदान पर दूसरे टेस्ट मैच में सत्तर रन देकर ग्यारह विकेट लिए, जबकि Ashwin ने चौहत्तर रन देकर सात विकेट लिए और दूसरे सबसे तेज चार सौ टेस्ट विकेट लेने वाले गेंदबाज बने।